बैंगन का भरता तो आप बहुत तरीके से बनाए होंगे, लेकिन आज मेरे तरीके से एकदम बिहारी स्टाइल में आग में भुना हुआ ये बैंगन और टमाटर का चोखा बना करके देखिए। आप इसे सत्तू पराठा, लिट्टी तो क्या, आप इसे नॉर्मल रोटी के साथ भी खाएंगे तो ये बहुत ही टेस्टी लगेगी और इसे बनाना भी बहुत आसान है। तो चलिए हम आज की सिंपल और डिलीशियस रेसिपी बनाना शुरू करते हैं। तो ये बहुत ही टेस्टी बिहारी स्टाइल बैंगन और टमाटर का चोखा बनाने के लिए मैंने यहाँ पे एक भंटा बैंगन मीडियम साइज़ के लिए हैं और दो टमाटर लिए हैं, जिसमें एक बड़े साइज़ के हैं और एक छोटे साइज़ के हैं। और साथ ही मैंने पाँच लहसुन की कलियाँ ली हैं और तीन हरी मिर्च ली हैं। अब हम क्या करेंगे, बैंगन पे हम चीरे लगाएंगे ताकि जब हम इसे आग में पकाएं तो ये अच्छे से पके। और जब चीरे लगाएंगे तो ये अंदर का भी हम चेक कर लेंगे कि इसमें कीड़े हैं कि नहीं। तो देखिए चाकू की मदद से हम इस पर तीन या फिर चार ऐसे कट लगाएंगे और जो मिर्ची और लहसुन है ना, वो इसके अंदर हम डालेंगे ताकि वो भी एकदम अच्छे से रोस्ट हो जाए। ये देखिए कुछ इस तरीके से हम डालेंगे। इसे बनाना बहुत आसान है, बस इस तरीके से आप सभी चीरे में हम अच्छे से डाल देंगे ताकि ये बाहर ना निकले। और आप इस तरीके से इसके अंदर डालकर पकाना नहीं चाहते तो आप इसे ऐसे भी रोस्ट कर सकते हैं। और ये बस पाँच से दस मिनट में बनकर रेडी हो जाते हैं। तो देखिए यहाँ पे हो गया है। अब उसके बाद हम इस पर सरसों का तेल लगाएंगे। तेल हम इसीलिए लगाएंगे ताकि जो बैंगन है वो अच्छे से पके और जब हम रोस्ट करके इसके छिलके निकालेंगे तो अच्छे से रिमूव हो जाए। इसीलिए तेल लगाना ज़रूरी है, आप ज़रूर से लगा लें। तो देखिए टमाटर पे भी हम सेम तरीके से लगा लेंगे और लगाने के बाद हम इसे रोस्ट करने चलेंगे। तो ये देखिए टमाटर बैंगन पकाने के लिए मैंने इस तरीके की जाली ली है, आपके पास जैसे भी हो आप ले लें। अब उसके बाद हम इसे सेट करके इसकी गैस को ऑन करेंगे। यहाँ पे मेरी जाली जो है वो थोड़ी छोटी है तो मैं इसे एक बार में पहले बैंगन को पकाऊंगी, उसके बाद मैं दोनों टमाटर को पकाऊंगी। अगर आपकी जाली बड़ी है तो आप एक बार में सभी चीज़ों को रख करके पका सकते हैं। अब ये देखिए मुझे पकाते हुए दो मिनट हो चुके हैं और बैंगन का लुक देख सकते हैं आप, पहले से ये पक चुका है। तो बस हम लो टू मीडियम फ्लेम पे इसे हम धीरे-धीरे पका लेंगे ताकि ये अंदर से भी पक जाए। ये देखिए बस पाँच मिनट में हमारा बैंगन भी रेडी है। अब सेम तरीके से हम टमाटर को भी रख के पका लेंगे। टमाटर को पकने में थोड़ा सा ज़्यादा टाइम लगेगा तो आप मीडियम टू हाई फ्लेम पे इस तरीके से अलटते पलटते हुए पका लें। ये देखिए इसे पकाते हुए पूरे छः से सात मिनट हो चुके हैं। अब टमाटर भी अच्छे से पक चुका है तो इसे भी हम निकाल कर प्लेट पे ले लेंगे और इसे थोड़ा ठंडा होने देंगे।
बस एक से दो मिनट आप इसे ठंडा होने दें। उसके बाद जब ये हल्का गर्म रहे तो आप उसी में इसका छिलका अच्छे से निकाल लें। जब ये गर्म रहेगा तो इसका छिलका अच्छे से रिमूव हो जाएगा। ये देखिए, सभी का छिलका मैंने निकाल लिया है। अब निकाल करके हम एक मिक्सिंग बाउल में ट्रांसफ़र करेंगे और आप देख सकते हैं मिर्ची और लहसुन कितने अच्छे से पक चुके हैं। ये देखिए, अच्छे से मैश हो जा रहे हैं। अब उसके बाद हम इसमें एक मीडियम साइज़ के प्याज को एकदम बारीक से काट के डालेंगे। साथ ही एक इंच अदरक को एकदम छोटे-छोटे बारीक से काट के डालेंगे, इससे फ्लेवर अच्छा आएगा। और साथ ही हम एक बड़ी चम्मच एकदम बारीक कटे हुए धनिया पत्ता डालेंगे। अब इस चोखा में और भी अच्छा फ्लेवर आने के लिए हम यहाँ पे एक बड़ी चम्मच सरसों का तेल डालेंगे। साथ ही स्वाद अनुसार नमक डालेंगे। तो मैंने यहाँ एक छोटी चम्मच नमक डाला है। तो सभी चीज़ों को डाल करके हम हाथों की मदद से ऐसे मैश करते हुए इसे अच्छे से मिलाएंगे। अगर आप हाथ से नहीं करना चाहते तो मैशर आता है, आप उससे भी कर सकते हैं। हाथ से काफ़ी अच्छे से हो जाता है। ये देखिए, मैंने सभी गुठलियों को अच्छे से मैश कर लिया है और ये चोखा एकदम अच्छे से बनकर रेडी है। यहाँ मैंने गर्मा-गर्म सत्तू पराठा के साथ सर्व किया है। आप लिट्टी, रोटी, पराठे सबके साथ खा सकते हैं। ये सबके साथ बहुत ही टेस्टी लगता है और जितना इसे बनाना आसान है, टेस्ट इसका उतना ही स्वादिष्ट है। तो आप मेरे तरीके से एक बार इस रेसिपी को ज़रूर से ट्राई करें, आप सभी को ये बहुत पसंद आएगा। तो फ्रेंड्स, अगर ये रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। तो चलिए फिर मिलते हैं हम एक न्यू रेसिपी के साथ न्यू वीडियो में।